प्रिये विधार्थियू, SBP कोलेज डुंगरपूर की ओनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है। जीसस संग और धार्मिक नयायले के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले जीसस संग के बारे में हम बात करते हैं। जीसस संग जो है वो इगनिसियस लायूला ने स्थापित किया था। लायूला कैथोलिक चर्च में नव सक्ति संचार के लिए महतुपूर्ण भूमिका निभाने वाले विक्ति के रूप में जाने जाते हैं। इनका समय 1491 में इस्वी से 1556 इस्वी तक रहा। स्पेन निवासी लायूला एक सैनिक थे और 1521 में नवार के युद में ये घायल हो गए थे और इनके पैर को चोट लग गई थे। लेकिन फिर भी इनके विचार नहीं बदले। इन्होंने चर्च की सेवा करने का निश्य किया। कैथोलिकों के वस्तर धारन कर लिए। साथ वर्स तक इन्होंने धर्म सास्त्रों का गहन अध्यन किया। पैरिस विश्व विधाले में अपने अध्यन के लिए ये गए। और फिर यहीं पर एक दिन इन्होंने सेंट मेरी के चर्च में अपने साथ यूं को एकतर करके जिसस संग स्थापित किया। जिसे इसाम हसी का समाज भी कहते हैं। तो स्पेन निवासी लायूला जो एक वीर सैनिक थे। इन्होंने कैथोलिक चर्च में नव सक्ति के संजार के लिए जिसस समाज की स्थापना की थी। इसके सदेश्य जैसूद कहलाते थी। 1540 इस्वे में इस संस्था को उपचारिक स्विकृती भी दे दी गई थी। इस संस्था के कारियों रुपलब्दियां अगर हम देखें तो हम जानते हैं कि इसका जो पूरा संगठन था वो सैनिक आधार पर किया गया था। इसके सदेश्य से नीश्वार्थ सेवक के रूप में काम करते थे। कठोर अनुसासन, सरल जीवन, पवित्रता, आग्या पालन, इसाकी जीवन का अनुकरन करना, पोप के प्रती पूरित्र से समर्थन देना, इत्यादी इस संगठन के मुखे सिध्धान थे। इनके सेवकारिय की वजह से ही कैठोलिक चर्च ने खूब उनत्ती की। ये गैर हिसाई देशों में भी गए, वहां पर भी इनोंने कैठोलिक धर्म का खूब परचार किया। भारत में भी जैसूइट पादरी अकबर के सासनकाल में धर्म पर चार के लिए आये थे। फ्रांसिस जैवियर तो अकबर के दर्बार में ही रहे। लेकिन ये जो जैसूद थे, ये कट्रोड धर्मांद थे। इनके कारण ही सतर्मी सदी के मध्य तक कैठोलिक धर्म पुन्य परतिष्ठित हो गया था। क्योंकि जैसूद बहुत अच्छे मिसर्णी थे। इतनी अच्छे मिसर्णी थे कि इन्होंने कैठोलिक धर्म को छोड़ने की होड को तो रोकाई। साथ ही जो लोग कैठोलिक बन गए थे उन्हें भी पुन्य कैठोलिक बनाया। और जो दूर-दूर के छेत्र थे वहां पे भी कैठोलिक धर्म फैलाया। अब हम बात करते हैं कैठोलिक चर्च में ही अनुसासन स्थापित करने के लिए जो धार्मिक नायले थे यानि इन्क्विजिशन के बारे में तो लगातार जब प्रोटेस्टेंट धर्म का प्रसार हो रहा था तो उसके प्रगति को रोकने के लिए धार्मिक नायले विविन देशों में स्थापित के गए और इनका उप्योग प्रोटिस्टेंट वादियों को आतंकित कर उनके प्रसार को रोकना था पोप पोल तर्थिये ने इस संस्था को पुनर जीवित किया था यह संस्था सर्वोची अधिकार रखती थी यह प्रोटेस्टेंट वादियों और जो ढूल मुल कैथोलिक थे यानि जो कैथोलिक धरम का ढंग से पालन नहीं करती थे उनका पता लगा कर उनको दंड देती थी कैथोलिक धरम के विरोधियों को निर्ममता से कुचलने का काम भी करती थी कैथोलिक चर्च के सिध्धानतों का यह कठोरता से पालन करवाती थी लेकिन यह सादन अनुप्यूक्त थे इसने चर्च को कलंकी थी किया क्योंकि जिस चर्च का धारदया प्रेम सेवा भाव था वहीं अब नर्संस अत्याचार किये जाने लगे यह जो चित्र हम देख रहे हैं धारमिक नयलेगा जरूर इन नयलों ने कैथोलिक धरम को पुने स्थापित करने की दिशा में महतुपून कारिये किया लेकिन साथ ही इन्होंने ऐ सहिशनुता का प्रमाण भी दिया और इन्होंने नर्संससता पुरुवक प्रोटेस्टेंट वादियों का द्यमन किया धन्यवाद